अगर आप अपने शहर के किसी मॉल या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में शॉपिंग करने या मूवी देखने जाते हैं, वहाँ पर आपसे पार्किंग का अलग से चार्ज लिया जाता है तो यह पूरी तरीके से अवैध है। अगर आपसे किसी मॉल में अपनी गाड़ी पार्क करने का अलग से चार्ज लिया जाता है और अगर आप इसकी शिकायत करते हैं तो उस मॉल पर कार्रवाई होगी और उस पर जुर्माना भी किया जाएगा। आज के समय में मॉल को तो छोड़ दीजिए, अगर कोई छोटा-छोटा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी बन गया है तो वहाँ पर भी पार्किंग चार्ज लिया जाने का एक नया ट्रेंड बना लिया गया है, जो पूरी तरीके से अवैध है। क्योंकि कोर्ट का ऐसा मानना है कि जब भी कोई लोग शॉपिंग करने आएगा तो पार्किंग उसकी बेसिक नीड है, इसलिए अगर किसी मॉल के अंदर पार्किंग करने का चार्ज लिया जा रहा है तो यह पूरी तरीके से अवैध है। अवैध इसलिए भी है कि जब किसी मॉल या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का बिल्डिंग बनाया जाता है तो उसका मैप पास होने के लिए उसमें पार्किंग का स्पेस को देखा जाता है। अगर उस मॉल के मैप में पार्किंग का अच्छा स्पेस दिया जाता है तभी वह मैप बिल्डिंग बनने के लिए पास होता है। बिल्डिंग बनने से लेकर परमिट मिलने तक हर जगह पार्किंग स्पेस को देखा जाता है, इसके बाद ही परमिट भी दिया जाता है। क्या है पूरी खबर, आखिर किस वजह से कोर्ट को इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा है, पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। किसी भी मॉल या मल्टीप्लेक्स को पार्किंग चार्ज लेने का कोई अधिकार नहीं है और अगर कहीं लिया जा रहा है तो आप इसका विरोध कर सकते हैं, क्योंकि 2019 में गुजरात हाईकोर्ट ने एक फैसला सुनाया जिसमें कहा कि किसी भी मॉल या मल्टीप्लेक्स को पार्किंग चार्ज लेने का कोई अधिकार नहीं है, चाहे वह लोग उस मॉल में खरीदारी करने आए या फिर वो घूमने ही क्यों ना आए, उनसे भी किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा चार्ज लेने का अधिकार किसी भी मॉल या मल्टीप्लेक्स को नहीं है। और अगर कहीं किसी से पार्किंग का चार्ज अलग से लिया जा रहा है तो यह पूरी तरीके से गैर कानूनी है। हालांकि कई ऐसे लोग भी होते हैं जिनको उस मॉल से कोई मतलब नहीं होता है, न ही उनको उस मॉल में खरीदारी करना होता है, न ही उनको उस मॉल में घूमना होता है। वह मॉल के अगल-बगल में कहीं काम करते हैं और हर रोज़ मॉल में आकर अपनी गाड़ी पार्क करते हैं। ऐसे लोगों के पार्किंग पर गुजरात हाईकोर्ट ने विचार करने को कहा है, लेकिन जो लोग हर रोज़ अपनी गाड़ी पार्क मॉल में नहीं कर रहे हैं तो ऐसे लोगों से पार्किंग चार्ज लेना पूरी तरीके से अवैध है। इसके अलावा 28 जनवरी को केरल हाईकोर्ट का भी एक फैसला इसी मुद्दे पर आया था। दरअसल केरल हाईकोर्ट में लुलु इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल के पार्किंग को लेकर एक सुनवाई चल रही थी। इस दौरान न्यायमूर्ति पी वी कुन्ही कृष्णन ने साफ-साफ कहा कि मॉल में खरीदारी करने वाले ग्राहकों से पार्किंग चार्ज लेना एकदम गलत है। पार्किंग लोगों की जरूरत है। अगर इतना बड़ा मॉल बनाया गया है और एक बार में इतने सारे लोग उस मॉल में शॉपिंग करने आते हैं तो जितने लोग आ रहे हैं उन सभी लोगों के पार्किंग की जिम्मेदारी मॉल एडमिनिस्ट्रेशन की होनी चाहिए, क्योंकि जब भी कोई मॉल बनाया जाता है तो उसमें पार्किंग का विशेष ख्याल रखा जाता है और अगर इसके बावजूद पार्किंग का चार्ज अलग से किसी भी मॉल में वसूला जा रहा है तो यह पूरी तरीके से गलत है। पार्किंग लोगों की ज़रूरत है और अगर इसका चार्ज अलग से लिया जाएगा तो लोगों को परेशानी होगी।
आगे कोर्ट ने सुनवाई करते हुए कहा कि नियम के अनुसार किसी भी मॉल का बिल्डिंग बनाते समय उसमें पार्किंग की सुविधा दी जाती है। इसके अलावा परमिट देने के समय भी यह सुनिश्चित की जाती है कि मॉल में पार्किंग की सुविधा दी गई है या फिर नहीं। इसके बावजूद भी अगर ग्राहकों से मॉल में पार्किंग करने के लिए अलग से चार्ज लिया जा रहा है तो यह अवैध है। अगर आपसे भी पार्किंग चार्ज मांगा जाता है तो आप उसको मना कर सकते हैं, आप इसकी शिकायत कर सकते हैं, यह आपका अधिकार है। आमतौर पर पहले ऐसा देखा जाता था कि कुछ कुछ खास जगह पर ही पार्किंग चार्ज वसूला जाता था, लेकिन धीरे धीरे हर मॉल और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में पार्किंग चार्ज लेने का एक ट्रेंड बना लिया गया है और हर घंटे के हिसाब से अवैध तरीके से पार्किंग चार्ज वसूला जाता है। किसी मॉल में दस रुपये प्रति घंटा पार्किंग चार्ज लिया जा रहा है तो किसी मॉल में बीस रुपये प्रति घंटा वसूला जा रहा है। आज हर मॉल में पार्किंग चार्ज लिया जाने लगा है, जो पूरी तरीके से अवैध है। और अगर लोग इस पर आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आने वाले दिनों में हो सकता है कि लिफ्ट के इस्तेमाल करने पर भी चार्ज वसूला जाएगा। इसलिए अगर कहीं किसी मॉल में आपसे पार्किंग चार्ज लिया जाता है तो आप इसका विरोध करना जरूरी है, क्योंकि यह अवैध है। नियम तो यह भी है कि आप किसी भी रेस्टोरेंट या होटल में जाकर बिना कोई चार्ज दिए वहाँ पानी पी सकते हैं, वो उस होटल और रेस्टोरेंट का वॉशरूम यूज कर सकते हैं, लेकिन धरातल पर ऐसा कुछ भी नहीं है। हो सकता है आपको अभी 10-20 रुपया पार्किंग चार्ज देने में कोई अखर नहीं आता होगा, लेकिन जब आप यह सोचेंगे कि आखिर 10-20 रुपया करके हर साल कितना रुपया आप पार्किंग में चार्ज दे देते हैं, तो आपको निश्चित रूप से यह समझ आएगा कि यह 10-20 रुपया पार्किंग चार्ज देना कितना महंगा है। बाकी अब आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और अगर हमारा यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं घनश्याम सिंह। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।